Hello guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty50 और banknifty के ऊपर मंडे के लिए हमारे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे nifty50 और banknifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। समटाइम्स ट्रैवल के वीडियोस भी अपलोड करती हूँ और जब कभी भी टाइम मिलता है तब मैं एक एजुकेशन पर्पस पे या फिर किसी स्टॉक को लेके वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करने के बाद आपको उसके बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। आपको एवरी एक्सपायरी के लिए एक्स्ट्रा स्ट्रैटेजी मिलेगी, डे ट्रेडिंग के लिए इंपॉर्टेंट कॉल्स मिलेंगे nifty, banknifty और स्टॉक्स के ऊपर। आपको जो है वो स्टॉक्स रिकमेंडेशंस भी मिलेंगे कम्युनिटी में, आपके क्वेरीज का आपको अर्ली रिप्लाई मिलेगा और आपको इन सबके साथ साथ एक्स्ट्रा गाइडेंस वीडियोस भी मिलेंगे, जैसे कि कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर, ऑप्शन चेन एनालिसिस के ऊपर वीडियोस जो है वो आपको मिलते रहेंगे। तो आपने अगर अभी तक चैनल मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा JOIN BUTTON करके, तो वहाँ से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। तो जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि upstox जो है वो मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत ही बढ़िया ऑफर लेके आया है, जहाँ पे आपको एक free trading and demat account मिल रहा है, साथ ही साथ आपको फ्री इक्विटी डिलीवरी ट्रेड्स मिलते हैं, अनलिमिटेड ब्रोकरेज क्रेडिट मिल रहा है फॉर थर्टी डेज और इन सब के साथ साथ आपको एक फ्री सेविंग्स बैंक अकाउंट मिल रहा है इंडसइंड बैंक के अंदर और दो हज़ार और चार हज़ार तक के पार्टनर बेनिफिट्स आपको अलग से मिलते हैं। तो जल्दी से इन बेनिफिट्स का लाभ लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो nifty के साथ। तो nifty की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो nifty की क्लोजिंग आई है 14,529 के पास। तो देखिए, जैसे मैंने आपसे बात की थी कल कि इस तेजी पे इतने जल्दी भरोसा मत कर लेना, क्योंकि मार्केट जो है कभी भी यू टर्न ले सकता है। और जैसे मैंने आपको इन कैंडल्स के टाइम पे बताया था कि डाउन साइड के लिए अभी भी 14,300 तक का करेक्शन हो सकता है मार्केट के अंदर। ये मैंने आपको इस कैंडल के टाइम पे या इस कैंडल के टाइम पे बताया था। तो मार्केट ने यहाँ पे देखिए क्या किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल मार्केट ने ट्राई किया इस सपोर्ट के नीचे ज्यादा टाइम नहीं रुकने के लिए, और इस सपोर्ट के यहाँ से nifty ने यू टर्न लिया। यू टर्न कहाँ तक लिया? पहले तो इस लेवल के आसपास की क्लोजिंग दी, और कल के सेशन में nifty ने इस रेजिस्टेंस के ऊपर की क्लोजिंग दी। यानी कि यहाँ पे जैसे मैंने आपको कल बात बताई थी कि अभी भी अगर मैं देखूं तो अपसाइड के लिए 15,200 या फिर 15,100 इसके ऊपर nifty को स्टेबल होना होगा, तभी यहाँ से nifty मोमेंटम पकड़ सकता है। और दूसरी बात ये बताई थी कि इस लेवल को अभी नहीं तोड़ना चाहिए। लेकिन आज की बात करें तो आज nifty ने गैप डाउन ओपनिंग की और through out the session Nifty हमें डाउन साइड के लेवल्स ही तय करता हुआ दिखाई दिया। और यहाँ पे nifty ने हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो था, जो हमने कल बात की थी, उसके नीचे बहुत ज्यादा नीचे nifty ने क्लोजिंग दी है। तो अभी अगर मैं देखूं तो कल मैंने आपको दो पॉसिबिलिटीज बताई थी, तो उसमें से एक पॉसिबिलिटीज तो हो गई है, यहाँ पे डाउन साइड के लेवल्स टूट गए हैं। कल मैंने आपसे बात की थी कि यहाँ से nifty जो है वो फिर से डाउन साइड के लिए मूवमेंट ले सकता है यहाँ तक, और फिर यहाँ से एक बाउंस बैक दिखा सकता है, या फिर यहाँ पे आके nifty ये लेवल तोड़ के डाउन साइड के लिए 14,300 और 14,000 तक गिरावट भी दिखा सकता है। तो यहाँ पे दूसरी सिचुएशन जो है वो मुझे ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है अभी। लेकिन अगर nifty इस सपोर्ट के यहाँ से, अभी देखिए आज जो nifty के अंदर हमें गिरावट देखने को मिली थी वो fifteen thousand, sorry, fourteen thousand four sixty seven तक दिखाई दी। तो यहाँ पे nifty के लिए अभी भी 100-150 पॉइंट्स का करेक्शन और हो सकता है। डाउन साइड के लिए 14,310 का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो अगर गिरावट यहाँ से कंटिन्यू होती है तो यहाँ पे nifty जो है वो 14,300 के तरफ बढ़ सकता है। अगर nifty ने इस लेवल के पास से बाउंस बैक नहीं दिखाया तो यहाँ से डेफिनेटली nifty हमें 14,000 तक की गिरावट तो दिखा ही देगा।
तो जैसे मैंने आपको बात की थी इस करेक्शन के टाइम पे कि अभी डाउन साइड के लिए मुझे लग रहा है 14,300 तक का करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे nifty ने जो है वो यहाँ पे चकमा दे दिया था, यहाँ से अपसाइड के लिए चला गया और फिर ज्यादा डाउन साइड के लिए आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अभी शॉर्ट साइड के लिए आप लोग जा सकते हैं। 14,300, 310 का आपका टारगेट रहेगा जब तक nifty इस लेवल को पार नहीं करता है। अगर नेक्स्ट सेशन में इसी लेवल के नीचे रहेगा nifty तो गिरावट बढ़ जाएगी। अगर इस लेवल के ऊपर सस्टेन हो गया तो यहाँ से फिर से 15,000 के लिए ट्राई करेगा nifty. तो ये आप पॉसिबिलिटीज जो है वो दिमाग में रखिएगा। अगर मंडे को nifty इस लेवल के नीचे रहता है तो डाउन साइड के लिए 14,300 का टारगेट आप लेके चलिएगा, 300 350 का। और अगर इस लेवल के ऊपर चढ़ जाता है, सस्टेन हो जाता है तो 15,000 का नेक्स्ट मूव हम लोग nifty के अंदर फिर देख सकते हैं। सो, अभी हम लोग ऑप्शन चेन डेटा एक बार देख लेते हैं। सो, अभी मेरे सामने ऑप्शन चेन डेटा है। कॉल साइड में अगर हम लोग देखें सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो है 15,000 के ऊपर। वही आज सबसे ज़्यादा अगर हम लोग देखें एडिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज़्यादा एडिंग हमें दिखाई दे रही है 15,000 के लेवल के ऊपर और 14,800 के लेवल के ऊपर। तो अभी अगर मैं देखूं अपसाइड के लिए nifty के लिए 14,800 एंड 15,000 का लेवल रेजिस्टेंस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है वो 14,000 के ऊपर दिखाई दे रहा है। और सबसे ज़्यादा आज राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज हमें सबसे ज़्यादा जो राइटिंग दिखाई दे रही है वो दिखाई दे रही है 14,300 के लेवल के ऊपर। तो अभी अगर मैं बात करूं nifty के लिए सपोर्ट की, तो इस ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर से भी हमें सेम सिचुएशन दिखाई दे रही है जैसे मैंने आपको चार्ट के ऊपर बताया। फर्स्ट सपोर्ट जो क्रूशियल सपोर्ट यहाँ से दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है 14,300 के ऊपर, और अगर ये सपोर्ट टूट जाता है तो डाउन साइड के लिए 14,000 के पास nifty हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। सो डाउन साइड के लिए ये दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे nifty 50 के लिए। चार्ट के ऊपर से एक बार नजर डाल लेते हैं तो आज की बात करें तो आज ओपनिंग हुई थी 14,888 के पास, intraday हाई हुआ था 14,919 के पास, intraday लो था 14,467 का, यानी कि आज nifty 900 के ऊपर स्टेबल नहीं हो पाया, उसके नीचे ही रहा। इसी वजह से nifty के अंदर हमें गिरावट जो है वो कंटिन्यू होती हुई दिखाई दी। तो यहाँ से आगे की अगर बात करें सपोर्ट और रेजिस्टेंस के क्या लेवल्स रहेंगे, तो यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा nifty के लिए वो रहेगा 14,470 का लेवल। अगर nifty इस लेवल को ब्रेक करता है और इसके नीचे 30 से 40 मिनट तक ट्रेड कर लेता है तो यहाँ से nifty हमें 14,410 और 14,360 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट जो रेजिस्टेंस मुझे यहाँ से दिखाई दे रहा है वो है 14,610 का लेवल। अगर इस लेवल के ऊपर सस्टेन हो गया nifty तो यहाँ से nifty 14,680 एंड 14,710 तक बढ़ सकता है। फिर अपसाइड के लिए ये तीन रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे। तो जो भी लेवल्स बताए हैं वो प्लीज अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और एवरीडे लाइव मार्केट में मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो है वो Telegram Channel के ऊपर अपडेट कर देती हूँ। तो आपने अगर मुझे वहाँ पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। तो अभी BankNifty के ऊपर बात करते हैं तो BankNifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है, तो nifty बैंक की क्लोजिंग आई है 34,803 के पास। तो जैसे मैंने आपसे बात की थी कि अगर फिर से nifty bank 35,000 क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तोड़ देगा तो ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी। तो कुछ ऐसा ही हमें आज nifty बैंक के अंदर देखने को मिला है। nifty बैंक ने 35,000 को तोड़ दिया और अभी क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 34,803 की क्लोजिंग हमें यहाँ पे दी है। तो DAILY CHART के ऊपर एक बेरिश कैंडल फॉर्म की है। तो चार्ट के ऊपर लेवल्स हम लोग बाद में डिस्कस कर लेते हैं। एक बार ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। तो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 36,000 के लेवल के ऊपर। और आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो 31,000 की हाईएस्ट राइटिंग हुई है 36,000 के लेवल के ऊपर। वही अगर हम लोग देखें सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 36,500 के ऊपर। तो अभी अगर मैं बात करूं रेजिस्टेंस की, तो अपसाइड के लिए 36,000 एंड 36,500 ये पूरा जोन रेजिस्टेंस जोन है। और जब तक nifty बैंक इस लेवल को पार नहीं करता है, nifty बैंक के अंदर अपसाइड के लिए मोमेंटम आना पॉसिबल ही नहीं है। जब तक ये पूरा रेजिस्टेंस जोन nifty बैंक पार नहीं करता है तब तक। डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो है 34,000 के ऊपर और 34,500 के ऊपर। पुट साइड में राइटिंग कहाँ पे हुई है सबसे ज़्यादा, तो पुट साइड में सबसे ज़्यादा राइटिंग हमें अभी दिखाई दे रही है 33,500 के ऊपर। तो अभी यहाँ से जो क्रूशियल सपोर्ट बना हुआ है nifty बैंक के लिए वो फर्स्ट तो है 34,000 का लेवल। अगर nifty बैंक इस लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ से गिरावट और ज़्यादा बढ़ती जाएगी, कहाँ तक, 33,500 एंड 33,000 तक। तो आज 1700 पॉइंट्स गिरकर nifty बैंक जो है वो बंद हुआ है। तो आज की गिरावट बहुत ज़्यादा है और अगर यहाँ पे गिरावट नहीं रुकती है तो यहाँ से ज़्यादा 33,000 तक की गिरावट हम लोग nifty बैंक के अंदर फिर देख सकते हैं। तो अभी चार्ट के ऊपर से इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स देख लेते हैं। तो यहाँ से जो फर्स्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट है nifty बैंक के लिए वो बन रहा, बन रहा है 34,650 का लेवल। अगर nifty बैंक इस लेवल को तोड़ देता है तो यहाँ से नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा वो रहेगा 34,380 का लेवल। अगर इसको भी तोड़ दिया तो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट है 34,050 का लेवल। अपसाइड की बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से 35,050 का लेवल। अगर इसके ऊपर चढ़ जाता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 35,250 का लेवल और उसके बाद में 35,480 का लेवल। ये nifty बैंक के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.